बात करते हैं कुम्भराशी की, जो कुम्भराशी की जातक हैं आज आपको चतुर्दिक लाफ मिलेगा जिस आपका मन प्रफुलित रहेगा आपकी महत्वकांची जनाएं पूर्ड होगी, दूर देश की अत्रा होगी, रोग और सत्रू से अपने को घिरेवे महसूस करेंगे, सत्रों की संख्या में ब्रद्दी होगी, दामपत्य जिवन में सुधार होगा, जीवन साथी का सपोर्ट मिलेगा आज आपको अनेक प्रकार के कारियों से लाव मिलेगा, जिसके नात्य आपका मन प्रफुलित रहेगा, प्राकरम सतन लाव मिलेगा, संततियों का सुख मिलेगा, परिवारिक के सिते उत्रोतर अच्छी होगी, सौधानी का अबरत नहीं है, अपने खर्च पर नियंतरा डख आरम भुजगेंद्र हारम, सदाब संत भुर्दार विंदे भवं भवाने सहितम नमामी, नमस्कार मैं हूँ जोच्छाचार डॉक्टर विंतर पाठी, आप देख रहे हैं भागी गुरु कारिकरम, भागी गुरु कारिकरम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, आज हम कब होगा सुर्यास्त कब होगा चंद्रोदय कब है चंद्रास्त कब होगा ये सारी बात हम आपको विस्तार से बताएंगे आज का महामंत्र क्या है महामंत्र का जब कैसे करेंगे जब करने से आपको क्या लाब मिलेगा ये भी बताएंगे बारह राशों के भी बारे में आपक कौन कहानी लिखेगा कौन फिल्म बनाएगा कौन खेल के चित्र में जाएगा इस सारी बात हम आपको पताएंगे किस अंक के प्रयोग करने से आपकी महान उन्नत होगी सौधानी के अबरतनी है उपाय क्या करना है गुरू के नुस्खे क्या है और आज जिनका जनम दिन उनके भी बारे में बताऊंगा और दर्सकों के प्रस्टों का उत्तर वेज़ोंगा आप देखते रहेए भागी गुरू कारिकरम अब आईए हम बात करते हैं आज के पंचांग की आज है 14 जून 2024 दीन है शुक्रवार सुर्योदय हो चुका है प्राता पांच बच के 22 मिनट पर चंद्रमा रहेगा सिंग राशी में उत्रा फालगुनी नच्छत्र है सुक्ल पक्ष है सिद्धी योग है और आज का जो सू मोहर्त है वह सुबा 11 बच के 23 मिनट से लेकरके 12 बच के 49 मिनट तक रहेगा रहुकाल है सुबा 10 बच के 36 मिनट से लेकरके 2 पार 12 बच के 20 मिनट तक रहेगा पश्यम दिशा का दिशाश्वोल है आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमाज शिंग राशी में है आज अगर आपकी कोई प्लान है योजना है तो उसको कर्यानवित करनी की जुरुत है अपनी मैजिनेशन को रियल्टी में बदल सकते हैं आज का दिन आपके लिए वेहत सुभ है प्रयासरत कारों में बड़ी सफलता मिलने का योग तिकरा है राहुकाल में कोई भी कार न करें तो अच्छा है सुम मूर्थ में क्या गयकार फलिभूत होता है तो सुम मूर्थ में ही किसी ने कारी की शुरुवात करें अगर स्टार्ट अप या कोई बैपार या नई चीजे करना चाहते हैं तो सुम मूर्थ में ही आप करें राहुकाल में कोई भी कारें और अगर दिशा सूल में यात्रा न करें लेकिन यात्रा अगर लगताव के पूरे निरदारित है पहले से फिक्स है तो क्या करें कि एक दिन पूर सुम मूर्थ में प्रस्थान निकाल के आत्रा करें आपके लिए अच्छा रहेगा